नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मास महाराजा Ravi Teja सर के अपकमिंग मूवी Amar Akbar Anthony के टीजर के बारे में। तो दोस्तों इस फिल्म का टीजर कल रिलीज कर दिया गया है और टीजर देखने में काफ़ी शानदार और इंटरेस्टिंग लग रहा है। जी हाँ दोस्तों, फाइनली इस साल Ravi Teja सर की कोई ऐसी फिल्म आ रही है जिसे देख के इंटरेस्ट बढ़ता जा रहा है। नहीं तो इससे पहले इस साल इनकी दो फिल्में रिलीज हो चुकी है, जिसमें थे नीला टिकट और थी पावर अनलिमिटेड टू। लेकिन दोस्तों वो दोनों ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफलता हासिल नहीं कर पाई। लेकिन इस ट्रेलर को यानी इस टीजर को देख के ऐसा लग रहा है कि शायद इस बार Ravi Teja सुपरहिट फिल्म देने में कामयाब हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें इस फिल्म को डायरेक्ट किया है Sreenu Vaitla ने, जो इससे पहले Ravi Teja सर के साथ दो फिल्में या यूं कहें तीन फिल्में पहले भी बना चुके हैं और उनके साथ ही इनकी तीसरी फिल्म है। वही बात करें इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस की, तो दोस्तों इस फिल्म में लीड एक्ट्रेस है Ileana D'Cruz, जो इससे पहले Ravi Teja सर के साथ तीन फिल्मों में नजर आ चुकी है और वो तीनों ही फिल्में भी सुपर हिट हुई थी। तो दोस्तों एक तरीके से देखे जाए तो इस बार Ravi Teja के साथ सभी सुपरहिट जोड़ी वापस आ रही, तो ये फिल्म का सुपरहिट होना तो तय है। अगर बात करें दोस्तों टीजर के बारे में, टीजर में यूं लग रहा है देख के कि शायद इस फिल्म में, जैसे कि फिल्म का नाम है अमर अकबर एंथोनी, उसी तरह Ravi Teja सर का इस फिल्म में ट्रिपल रोल दिखाया जा सकता है। लेकिन दोस्तों टीजर देख के मुझे कहीं ना कहीं यूं लग रहा है कि शायद Ravi Teja सर इसमें एक ही कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं, उसी के अलग अलग तीन नाम है और तीन अलग अलग नामों से एक ही मिशन पे लगे हुए हैं। हालांकि अब ये फिल्म में उनके तीन कैरेक्टर है या एक कैरेक्टर है, ये तो फिल्म रिलीज होने के बाद ही पता चलेगा। आपको बता दें दोस्तों ये फिल्म रिलीज होने वाली है सोलह नवंबर यानी दिवाली के एक हफ्ते बाद। दोस्तों आपको बता दूं ये फिल्म अभी सिर्फ सोलह नवंबर को तेलुगु में ही रिलीज होगी। और रही बात हिंदी रिलीज की, तो दोस्तों हो सकता है कि जब ये फिल्म तेलुगु में रिलीज हो जाए उसके एक या दो महीने बाद इसे हिंदी डब में रिलीज कर दिया जाए। हालांकि अभी हिंदी डब की कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन जैसे जब भी इस फिल्म की हिंदी डबिंग के बारे में कुछ भी खबर आएगी तो मैं आपको अपने चैनल पर सबसे पहले अपडेट दे दूंगा। इसलिए दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको भी साउथ फिल्मों की लेटेस्ट अपडेट हिंदी में चाहिए तो सबसे पहले तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए लाता हूँ साउथ फिल्मों के सभी न्यूज़ शुद्ध हिंदी में। वैसे दोस्तों आपको Ravi Teja की कौन सी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।